Hello student, I am Kirti Sagar from G P S Abad. हम पढ़ रहे हैं आपका सब्जेक्ट surveying फर्स्ट और हमारा चैप्टर नंबर चल रहा है चैन सर्वे। यह सिविल सेकेंड ईयर के लिए बुक यूज़ कर रहे हैं हम सार्थक पब्लिकेशंस। तो उसमें हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जरीब सर्वेक्षण की शब्दावली, term use in chain survey. तो फर्स्ट होता है सर्वे स्टेशन या मेन स्टेशन। देखिए क्या होता है, ये सर्वेक्षण क्षेत्र में मुख्य बिंदु जो कमांड एरिया या सीमा रेखा के नज़दीक स्थित होते हैं सर्वे स्टेशन या मेन स्टेशन कहलाते हैं। इन मुख्य बिंदु को अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के बड़े अक्षरों से प्रदर्शित करते हैं तथा त्रिभुज के अंदर लिखते हैं, जैसे ए या बी। सब्सिडरी स्टेशन सर्वेक्षण क्षेत्र में वह इंटरनल डिटेल्स जो मेन बिंदु से नहीं नहीं मापी जाती, उसको मापने के लिए सब्सिडरी स्टेशन लेने होते हैं। उनको अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के छोटे अक्षरों ए बी सी से प्रदर्शित करते हैं, जिनको गोले के अंदर लिखते हैं। टाई स्टेशन या उपबिंदु कहलाते हैं। सर्वेक्षण रेखा या किसी अन्य रेखा पर लिए जाते हैं, जिनको भी गोले से प्रदर्शित किया जाता है, जैसे टी। सर्वे लाइन, दो सर्वे स्टेशंस को मिलाने वाली रेखा सर्वेक्षण line, main line, chain line कहलाती है। ये रेखाएं सीमा पर स्थित होती हैं। आधार रेखा, यह सर्वेक्षण क्षेत्र की सबसे लंबी रेखा होती है जो संपूर्ण सर्वेक्षण क्षेत्र को लगभग दो भागों में बांटती है। इसे बेसलाइन भी कहते हैं। यह सदैव समतल सतह से गुजरनी चाहिए। आधार रेखा का मापन बहुत सावधानी से करना चाहिए। फिर आता है यह सर्वेक्षण मुख्य लाइन, मेन लाइन। यह सर्वेक्षण क्षेत्र की बाउंड्री पर स्थित होती है। यह दो मुख्य बिंदुओं को मिलाने से बनती है। मेन लाइन पर ही दाएं बाएं पार्श्व माप ली जाती है, जिन्हें ऑफसेट कहते हैं। सब्सिडरी लाइन, दो उपबिंदुओं को मिलाने वाली रेखा सब्सिडरी लाइन कहलाती है। टाई लाइन, सर्वेक्षण क्षेत्र में इंटरनल डिटेल मापने के लिए जिसको हम मेन लाइन से नहीं ले पाते उनको टाई लाइन से मापते हैं। टाई लाइन को सब्सिडरी लाइन भी कहते हैं। चेक लाइन, सर्वेक्षण क्षेत्र में कार्य को चेक करने के लिए चेक लाइन डाली जाती हैं। कार्य की परिशुद्धता को परखने के लिए पड़ताल रेखाएं डाली जाती हैं। फिर आता है आपका रिकॉर्डिंग एंड प्लॉटिंग। <clears throat> फर्स्ट आपका रिकॉर्डिंग। सर्वेक्षण करते समय समस्त मापें क्षेत्र पंजी में अंकित की जाती हैं, जिसे हम कहते हैं फील्ड बुक। सर्वेक्षण क्षेत्र की समस्त महत्वपूर्ण आकृतियाँ जैसे भवन, पेड़, नदी, रेल संचार लाइन आदि की आकृतियाँ, उन पर डाले गए खसके, संयोग रेखा, जांच रेखा, आधार रेखा के मिलन बिंदु इत्यादि समस्त प्रविष्टियाँ क्षेत्र पंजी में दर्ज की जाती हैं। क्षेत्र पंजी में अंकित प्रविष्टियों को देखकर स्थल आकृति का ज्ञान हो जाता है तथा क्षेत्र पंजी में अंकित प्रविष्टियों के आधार पर संबंधित क्षेत्र का नक्शा तैयार किया जा सकता है। संपूर्ण सर्वेक्षण क्षेत्र में स्थित आकृतियों को दर्शाने के लिए कन्वेंशनल साइंस का यूज़ करते हैं। सर्वेक्षण क्षेत्र में माप लेते समय सर्वेक्षक को अपना मुंह प्रगति की दिशा में रखना चाहिए।
प्रगति की दिशा में मुंह करके खड़ा होने पर सर्वेक्षण के दाहिने ओर का क्षेत्र राइट साइड, बाईं ओर का क्षेत्र लेफ्ट साइड कहलाता है। क्षेत्र पंजी में मापी गई अंकित करते समय सर्वेक्षक को अपना मुंह जरीब गमन की दिशा में रखना चाहिए। ऐसा करने से दाएं बाएं का भ्रम नहीं रहता। फिर आता है फील्ड बुक। क्षेत्र पंजी 25 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर आकार की लंबाई में चेक बुक की भांति खुलने वाली एक पुस्तक होती है। चूँकि यह एक परमानेंट रिकॉर्ड है, अतः इसको अच्छे कागज़ में जिल्द बांधकर बनाया जाता है। इसके प्रत्येक पृष्ठ पर नंबर प्रिंट होते हैं तथा सर्वे संबंधी कुछ जानकारी भी प्रत्येक पृष्ठ पर होती है, जैसे सर्वे का दिनांक, सर्वे का स्थान, सर्वेक्षक का नाम, मौसम की जानकारी भी अंकित की जाती है। सर्वेक्षण करते समय निम्न दो प्रकार की क्षेत्र पंजी सर्वेक्षण संबंधी मापें दर्ज करने के लिए यूज़ होती हैं। Single line field book, double line field book. Single line field book क्या होती है? एक रेखा वाली क्षेत्र पंजी। इस प्रकार की क्षेत्र पंजी के प्रत्येक पृष्ठ के मध्य में एक ऊर्ध्वाधर रेखा होती है जो सर्वेक्षण रेखा को प्रदर्शित करती है। इस रेखा पर सर्वेक्षण क्षेत्र की किसी रेखा की पूर्ण लंबाई तथा उस सर्वेक्षण रेखा पर लिए गए दाएं बाएं खसके उनकी लंबाई तथा अन्य जरीब दूरी अंकित किए जाते हैं। <clears throat> दो रेखा वाली क्षेत्र पंजी, डबल लाइन फील्ड बुक। इस प्रकार की क्षेत्र पंजी के प्रत्येक पृष्ठ के मध्य में दो ऊर्ध्वाधर रेखाएं बनी होती हैं। ये ऊर्ध्वाधर रेखाएं सर्वे रेखा को प्रदर्शित करती हैं। विभिन्न ऑफसेट की सर्वेक्षण दूरियां इन दोनों रेखाओं के मध्य अंकित की जाती हैं। सामान्यतः डबल लाइन वाली क्षेत्र पंजी ही प्रयोग में लाई जाती है क्योंकि इन दोनों लाइनों के मध्य दूरियां आसानी से अंकित की जा सकती हैं। इस प्रकार की क्षेत्र पंजी तिखानी क्षेत्र पंजी कहलाती हैं। क्षेत्र पंजी में माप पृष्ठ के निचले छोर से निकलना आरंभ करते हैं तथा ऊपर की ओर चलते जाते हैं, क्योंकि सर्वेक्षण क्षेत्र में जरीब को भी पिछले स्टेशन से आगे की ओर ले जाया जाता है। इस प्रकार जरीब रेखा तथा क्षेत्र पंजी की रेखा दोनों में समरूपता आ जाती है तथा प्रविष्टियां दर्ज करते समय दाएं बाएं का भ्रम नहीं रहता। सर्वेक्षण क्षेत्र में कार्य की प्रगति की ओर सदैव मुँह करके खड़े होते हैं। क्षेत्र पंजी को जरीब गमन की दिशा में रखते हैं। जरीब रेखा के बाईं ओर पड़ने वाली आकृतियों की माप क्षेत्र पंजी में प्रदर्शित सर्वे लाइन के बाईं ओर, जबकि दाईं ओर पड़ने वाली आकृतियों को दाईं ओर दर्ज करते हैं। <clears throat> जिसके क्रम में चेन लाइन पर खसके नापे गए हैं उसी क्रम में क्षेत्र पंजी में अंकित करते हैं। साथ साथ आकृतियों के रूढ़ी चिन्ह भी रफ स्केच भी क्षेत्र पंजी में बनाए जाते हैं। नई जरीब रेखा अर्थात दूसरी सर्वेक्षण रेखा के लिए क्षेत्र पंजी का नया पृष्ठ यूज किया जाता है। क्षेत्र पंजी एक महत्वपूर्ण अभिलेख है। इसके प्रत्येक पृष्ठ पर मशीनी पृष्ठ संख्या दर्ज रहती है, अर्थात क्षेत्र पंजी का कोई भी पृष्ठ फाड़ना नहीं चाहिए। क्षेत्र पंजी की समस्त प्रविष्टियाँ तथा उस पर बने कन्वेंशनल साइन के रफ स्केच इतने स्पष्ट होने चाहिए, यदि कोई भी व्यक्ति फील्ड बुक का अवलोकन करे तो अवलोकन से ही सर्वेक्षण क्षेत्र से संबंधित जानकारियाँ प्राप्त हो जाएं। देखिए जैसे ये ऑफसेट डाले गए हैं तो ऑफसेट का डिस्टेंस लिख रखा है इन्होंने, सड़क आठ मीटर है ये लिख रखा है। रेखा ए सी ए बी यहाँ से आरंभ हो रही है, रेखा ए ई, फिर क्या है आपका Well nine point eight zero metre ये लिख रखा है। टाई लाइन है इनकी T one T five. Hostel की मापे दे रखी है इन्होंने समस्त। रेखा बी ई दे रखी है इन्होंने। तो इस तरह से देखिए, इस तरह से क्षेत्र पंजी में डबल लाइन फ़ील्ड बुक में एंट्री करते हैं। सर्वेक्षण इसमें क्या ज़रूरी है? Title of survey, index plan, date of survey, rough sketch of survey stations, name of survey, survey name of survey party की plan of survey area, details of survey line. अच्छा, इसमें पता करेंगे आपके क्या है, ये क्या है आपके मेन स्टेशन हैं या आपके सब स्टेशन हैं। <clears throat> ये आपकी टाई लाइन्स हैं, ठीक है, और ये भी ये आपकी सड़क जा रही है, ये आपका वेल है और ये आपका कोई पेड़ है। फिर है सर्वेक्षण रेखा का नाम, सर्वे स्टेशन के नाम त्रिभुज के अंदर, बियरिंग ऑफ वन लाइन, उस रेखा का नाम जो किसी स्टेशन पर किसी अन्य रेखा से मिलती है। फील्ड बुक में एंट्री करते समय निम्न बातें ध्यान रखते हैं, कौन कौन सी? फर्स्ट, प्रत्येक सर्वेक्षण रेखा के लिए नया पेज प्रयोग करना चाहिए। सभी एंट्री अच्छी पेंसिल से रिकॉर्ड करनी चाहिए। क्षेत्र पंजी जो कि महत्वपूर्ण अभिलेख है अतः संभाल कर रखनी चाहिए। क्षेत्र पंजी के प्रत्येक पेज पर एंट्री नीचे से आरंभ करनी चाहिए। क्षेत्र पंजी पर सबसे पहले स्टेशन का नाम त्रिभुज के अंदर लिखना चाहिए। क्षेत्र पंजी में एंट्री का कार्य अंतिम पृष्ठ से नीचे से प्रारंभ करना चाहिए। सर्वेक्षण रेखा के बाईं ओर की एंट्री क्षेत्र पंजी में बाईं ओर, जबकि दाईं ओर की एंट्री दाईं ओर करनी चाहिए। क्षेत्र पंजी में सभी आकृतियों को उनके कन्वेंशनल साइन से दर्शाना चाहिए। सर्वेक्षण क्षेत्र में दूरियाँ नापने के तुरंत बाद लिख लेनी चाहिए। गलत पाठ्यांक पर सही पाठ्यांक नहीं लिखना चाहिए। गलत पाठ्यांक को रबड़ से मिटाकर सही पाठ्यांक लिखना चाहिए। यदि कोई रेखा ऐसी है जिसमें बहुत अधिक पार्श्व दूरियाँ हैं, ऐसी रेखा को एक पेज से अधिक पेज पर एंट्री की जा सकती है। कोई भी विवरण याददाश्त पर नहीं छोड़ना चाहिए। ये तो था रिकॉर्डिंग। फिर है plotting of chain sir chain survey. सर्वेक्षण क्षेत्र में जरीब सर्वेक्षण के आधार पर क्षेत्र पंजी की सहायता से नक्शा तैयार किया जाता है। नक्शे का आलेखन क्षेत्र पंजी में दर्ज सभी नेचुरल आर्टिफिशियल बिंदु की स्थलाकृति का विस्तृत विवरण तथा ठीक से समझकर आलेखन प्रारंभ किया जाता है। आवश्यकता अनुसार आलेखित क्षेत्र का क्षेत्रफल भी ज्ञात कर लिया जाता है। प्लॉटिंग कैसे करते हैं? सर्वेक्षण क्षेत्र का सर्वेक्षण करने के उपरांत सभी स्थलाकृतियों को आकार तथा माप के अनुपात में किसी उपयुक्त पैमाने पर ड्राइंग शीट पर चित्रित करने को प्लॉटिंग कहते हैं। नक्शा बनाने के लिए फील्ड वर्क पूर्ण होनी चाहिए। फील्ड से संबंधित विवरण तथा रफ स्केच के आधार पर किया जाता है। इस कार्य के लिए फील्ड बुक में किए गए इंद्राज का बहुत महत्व है।
सर्वेक्षण क्षेत्र में फील्ड बुक के इंद्राज हर तरह से पूर्ण होने चाहिए। आधे अधूरे इंद्राज से अंकन करने में परेशानी आती है। इंद्राज जो वर्ड यूज़ हो रहा हो शायद वो आंकड़ों के लिए हो रहा होगा। Instrument use for plotting: drawing board, T square, mini drafter, set square, protractor, French square, offset scale, pencil, set of scale, parallel roller, drawing pin, clamp और clamp, instrument box, colour box, brush, drawing sheet, ETC. ये तो था आपका plotting and recording of chain survey. Thank you class. आगे हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे आपका।